जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं बीएससी के, उनके ऑनलाइन MCQ एग्जाम होना प्लान हुआ है, होने वाले हैं। तो उन बच्चों के लिए आज हम लोग यहाँ पे पाँच पॉइंट लेके आए हैं। ये पाँच पॉइंट कुछ खास हैं क्योंकि ये दो चैप्टर से कोरिलेट करते हैं, दो से ज्यादा चैप्टर से ये जुड़े हुए हैं और एग्जामिनर के लिए बड़े ही खास क्वेश्चन है। निश्चित मानिए कि यहाँ से आपको क्वेश्चन मिल जाएँगे। तो चलिए फिर बिना वक्त गंवाए शुरू करते हैं। वो पाँच पॉइंट कौन से हैं सर? आज जो हम लोग यहाँ पे पाँच पॉइंट लेके आए हैं वो दो चैप्टर से जुड़े हुए हैं। एक है हमारा हाइड्रोकार्बन, क्लियर है जी, और दूसरा है हमारा बॉन्ड, बंध। तो यहाँ पे जो दो चैप्टर हाइड्रोकार्बन और बंध है उनसे जुड़े हुए पाँच पॉइंट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और पहला पॉइंट रहेगा बंध लंबाई। तो सर यहाँ पे जो बंध लंबाई का क्वेश्चन आता है वो कार्बन कार्बन के बीच की बंध लंबाई के लिए आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोगों ने तीन स्ट्रक्चर बनाए हुए हैं। पहली है जो यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, आप देख पा रहे हैं एकल सहसंयोजी बंध है। फिर दूसरे वाले स्ट्रक्चर के अंदर कार्बन कार्बन के बीच द्विसहसंयोजी या डबल बॉन्ड है। तीसरी वाली आकृति में आप देख सकते हैं कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड या त्रिसहसंयोजी बंध है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये बनता है कि सर यहाँ पे किसकी बंध लंबाई ज्यादा होगी, किसकी बंध लंबाई कम होगी, या फिर इनको बढ़ते हुए या घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। क्लियर है? तो अगर मैं आपसे बोलूं यहाँ पर कि ये इनकी बंध लंबाई के मान होते हैं, जी हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, कार्बन कार्बन के बीच एकल सहसंयोजी बंध या सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड की वैल्यू 1.54 एंगस्ट्रॉम होती है। कार्बन कार्बन के बीच द्विसहसंयोजी या डबल बॉन्ड की जो बंध लंबाई होती है 1.34 एंगस्ट्रॉम होती है, जबकि कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड की या त्रिसहसंयोजी बंध की बंध लंबाई 1.2 एंगस्ट्रॉम होती है। अब सर यहां पर समझने वाली बात यह है कि कार्बन कार्बन के बीच जैसे जैसे एकल सहसंयोजी बंधों की संख्या बढ़ती जाती है वैसे वैसे बंध लंबाई कम होती जाती है। तो यहां पे देखिए, यहां पर सिंगल बॉन्ड था तो 1.54 एंगस्ट्रॉम थी, यहां पे कार्बन के कार्बन के बीच में डबल कोवेलेंट या द्विसहसंयोजी बंध हो गया तो बंध लंबाई घट के 1.34 एंगस्ट्रॉम हो गई है, जबकि यहां पे ट्रिपल बॉन्ड होने से बंध लंबाई और भी ज्यादा घट गई है। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो यहां पे ध्यान रखिएगा, कार्बन कार्बन के बीच जैसे जैसे सहसंयोजी या कोवेलेंट बॉन्ड की संख्या बढ़ेगी वैसे वैसे बंध लंबाई यहां पर घटती चली जाएगी। अब अगर यहां पर कोई आपसे बोलता है कि इनको आप बंध लंबाई के घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए, तो देखिए सर घटता हुआ क्रम कुछ ऐसा होगा। क्लियर है आपको? सबसे बड़ा कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा, फिर उसके बाद कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा, फिर सबसे छोटा कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड होगा। क्लियर है आपको? अब यहां पे थोड़ा ध्यान रखिएगा, कि वो आपको कुछ ऐसे भी दे सकता है। देखिए यहाँ पे C2H6 दे सकता है, यहाँ पे आपको दे देगा, क्लियर है आपको C2H4, और यहाँ पे बोल देगा यहाँ पे C2H2, तो बोलेगा भाई इनको अरेंज करो। तो इनकी अगर आकृति बनाएँगे तो आपको पता चलेगा ये होगा C H three C H three, clear, single bond आ रहा है, ध्यान से देखिए, ये होगा C H two double bond C H two, clear है, ये होगा हमारा C H triple bond C H. तो सर कुल मिला के देखिए हम वहीं पर पहुँच गए हैं। इस तरह के क्वेश्चन भी दे सकते हैं आपको, यौगिक भी दे सकता है और बोलेगा कि इनको व्यवस्थित कीजिए बंध लंबाई के घटते हुए या बढ़ते हुए क्रम में। तो आप ही बता दीजिए किस वाले यौगिक में बंध लंबाई ज्यादा होगी, सी टू एच सिक्स में, सी टू एच फोर में या सी टू एच टू में। तो कारण रहेगा कौन सा सर, बंध लंबाई, कार्बन कार्बन के बीच उपस्थित सह संयोजी बंधों की संख्या। तो ज्यादा इसमें है, कम इसमें है, सबसे कम इसमें है, तो ये वाला सबसे लंबा होगा, बड़ा होगा बंध लंबाई, यहाँ पे छोटा होगा और सबसे कम इसमें होगा, क्योंकि यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड या त्रिसह संयोजी बंध आ गया है। तो इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं, ऐसे तो बनता ही है लेकिन ये ऐसे भी बनते हैं, तो क्वेश्चन को पहचानना भी सीख लीजिए। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। दूसरा रहेगा बंध ऊर्जा। पहले सवाल ये उठता है कि बंध ऊर्जा होती क्या है, तो ध्यान रखिएगा दो परमाणु के मध्य उपस्थित बंध को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा का मान बंध ऊर्जा कहलाता है। सर स्पष्ट नहीं हुआ तो सर यहाँ पे स्पष्ट मैं करके भेजूँगा, चिंता मत कीजिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल कोवेलेंट एकल सहसंयोजी है, यहाँ पे द्विसहसंयोजी है, यहाँ पे त्रिसहसंयोजी बंध है। क्लियर है? तो आप देखिए जब आप अभिक्रिया में ऐसे यौगिक को प्रयोग करेंगे, ये रहा आपका सी टू एच सिक्स, जहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में एकल सहसंयोजी होगा या फिर द्विसहसंयोजी होगा या फिर त्रिसहसंयोजी बंध होगा, तो किस यौगिक को कम ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी, किसको बंध ऊर्जा ज्यादा की जरूरत पड़ेगी। तो सर देखिए यहाँ पे एक ही बंध है, यहाँ पे दो बंध है, यहाँ पे तीन बंध है। तो जैसे जैसे बंधों की संख्या बढ़ेगी बंधु, वैसे वैसे बढ़ेगी बंधन ऊर्जा। स्पष्ट नहीं हुआ? देखिए फिर ये है इन बंधों के बंध ऊर्जा के मान। यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच एकल सहसंयोजी बंध तोड़ने के लिए 83 किलो कैलोरी की जरूरत पड़ती है। यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध तोड़ने के लिए एक सौ छियालीस, one forty six kilo calorie की जरूरत पड़ती है, जबकि कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ने के लिए 199 किलो कैलोरी की जरूरत पड़ती है। तो अगर यहाँ पे अभिक्रिया करा रहे हैं, मान लीजिए आपने लिया है सी टू एच सिक्स लिया है सी टू एच फोर या फिर सी टू एच टू, तो सवाल यह उठता है कि किस यौगिक के लिए आपको बंध ऊर्जा कम आवश्यक होगी? तो ये राज़ी हमारा कम वाला, क्योंकि इसमें है सिंगल बॉन्ड। सर किसके लिए आपको ज्यादा बंध ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी? भाई वो वाला जहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच बंधों की संख्या ज्यादा होगी, ट्रिपल बॉन्ड होगा, तो वो है C two H two acetylene. समझ में आया जी? तो यहाँ पे इसके लिए बंध ऊर्जा का मान ज्यादा होगा, तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। तो दो पॉइंट हो चुके हैं, पहला था बंध लंबाई, दूसरा था बंध ऊर्जा। आप चलेंगे तीसरे पॉइंट की तरफ। क्लियर है आपको? तीसरा है जी हमारा बंध कोण। क्लियर है? कार्बन कार्बन एच। तो यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि ये वाला जो बंध आप देख रहे हैं कार्बन कार्बन एच के बीच, ये वाला बंध जो है इसका मान किसमें ज्यादा किसमें कम, तो आइए फिर देखेंगे हम। तो सर देखिए यहाँ पे मैंने तीन यौगिक लिए, तो ये हमारा C S three C S three single bond है, क्लियर है, मैंने यहाँ पे बंद आकृति बना दी है। ये हमारा सी टू एच फोर है, ये बंद आकृति है इसकी, क्लियर है। ये हमारा C two H two acetylene था, तो ये उसकी बंद आकृति है। अब यहाँ पे आप देखिए कि बंध कोण की अगर बात करें तो यहाँ पे C single bond C single bond H, यानी कि इस वाले बॉन्ड की बात हो रही है जी। यहाँ पे अगर बात करें तो कार्बन कार्बन एच की बात करें तो ये देखिए कार्बन कार्बन, यानी कि इस वाले बंध की बात कर लीजिए या फिर इसकी बात कीजिए। यहाँ पे अगर कार्बन कार्बन एच की बात करें तो आप लेफ्ट साइड चलेंगे तो कार्बन कार्बन एच, यानी कि ये वाले बंध की बात हो रही है जी, और राइट साइड में बात करें तो इस वाले बंध की बात हो रही है जी। ये यहाँ पे बंध कोण दिए हुए हैं, तो यहाँ पे देखिए कार्बन कार्बन एच, ये वाला, ये वाला जो बंध होगा इसका मान होगा 109 डिग्री 5 मिनट। क्लियर हुआ जी। अब यहाँ पे बात करें कार्बन कार्बन एच की, तो इस वाले को ले लीजिए हैं इस बार नीचे वाले को, तो सर ये वाला बंद ले लीजिए, फिर या, या ये वाला, या फिर ये वाला भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कार्बन कार्बन एच यानी कि ये वाला, इसका मान होगा 120 डिग्री। ठीक है जी। अब चलते हैं आगे, और ये है कार्बन कार्बन एच के बीच, यानी कि इस वाले बंध की बात हो रही है और इसका मान होगा 180 डिग्री। क्लियर हुआ? तो बताइए किसके अंदर बंध कोण ज्यादा है, किसके अंदर बंध कोण कम है? तो आपका सी टू एच टू के अंदर बंध कोण का मान ज्यादा होगा और C S three single bond C S three, क्योंकि इसके अंदर सिंगल बॉन्ड आ रहा है जी, कार्बन कार्बन के बीच यहाँ पे द्विबंध आ रहा है, यहाँ पे त्रिबंध आ रहा है। तो ये आपको चीजें, ये पॉइंट आपको याद रखने होंगे क्योंकि इससे क्वेश्चन बनता है। अब अगला लेंगे जी, चौथा पॉइंट होगा क्रियाशीलता। तो झट से चलते हैं क्रियाशीलता की तरफ, यानी कौन ज्यादा तेजी से अभिक्रिया करेगा, कौन मंद अभिक्रिया करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिया हुआ है हमने एथेन, ये लिया एथीन, ये लिया एसिटिलीन। क्लियर है जी, यही है सी टू एच टू, ये हमारा सी टू एच फोर है, ये हमारा ये C S three C S three. Clear हुआ जी। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आप जानते हैं हाइड्रोकार्बन में आप पढ़ के आए हैं कि अगर किसी यौगिक में कार्बन कार्बन के बीच में एकल सहसंयोजी या सिंगल कोवेलेंट होता है तो वो होता है संतृप्त। ठीक है जी। और जो आपके हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन के बीच में अगर द्वि सहसंयोजी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आ जाता है तो वो बन जाता है असंतृप्त। तो ये संतृप्त प्रकार का है और ये दोनों असंतृप्त प्रकार के हैं। और आप जानते हैं असंतृप्त अधिक क्रियाशील होते हैं संतृप्त से। क्लियर है? तो ये दोनों अधिक क्रियाशील हैं। अब यहाँ पे एक चीज आपको और भी ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जो आपका बंध है वो ट्रिपल बंध है, है ना, देख रहे हैं आप। तो ये अधिक क्रियाशील होगा, ये वाला द्विबंध है ये हमारा कम क्रियाशील होगा, और यहाँ पे एकल सहसंयोजी है, ये अत्यंत कम या क्रियाशील नगण्य होता है। सर ये आपका संतृप्त है, ये सरल परिस्थितियों में आ, क्रिया नहीं करता है, इसके लिए आपको कंडीशन लगानी पड़ती है। अभिक्रिया के अंदर ताप, दाब, उत्प्रेरक प्रयोग करने पड़ेंगे तब जाके ये बंध टूटता है, क्योंकि इसमें सिंगल बंध है। तो ध्यान रखिएगा, ऐसा पदार्थ, ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा वो अधिक क्रियाशील होगा, यानी कि एल्काइन जो है वो अधिक क्रियाशील होगा एल्कीन से जिसके अंदर डबल बॉन्ड होगा, और सबसे कम क्रियाशील होगा एल्कीन जिसके अंदर कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा। क्लियर है बंधु? चलिए फिर आगे चलते हैं पांचवें पॉइंट की ओर। सर पांचवा पॉइंट है अम्लीयता, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन आता है तो जान लेते हैं क्या होता है अम्लीयता। तो यहाँ पे देखिए तीन पदार्थ दिए हुए हैं, इनमें आपको अम्लीयता की तुलना करनी है। सर अम्लीयता का मतलब होता है कोई भी ऐसा पदार्थ जो सरलता से H plus दे दे। मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूं, ये पदार्थ अगर अभिक्रिया में भाग लेते हैं तो ये सरलता से अगर अभिक्रिया में H plus दे देते हैं तो वो पदार्थ कहलाता है अम्लीय। और जो जितनी सरलता से जल्दी से H plus देता है वो उतना ही अधिक अम्लीय होता है। तो देखिए तीनों पदार्थ से मैंने सर निकाल दिया H plus, इसका तात्पर्य ये हुआ कि क्या ये तीनों अम्लीय होते हैं? तो बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता है। अब सर ये समझ में जिन लोगों को नहीं आ रहा उसका कारण ये है कि अगर आपने हमारा पहले का वीडियो नहीं देखा, ब्यूट वन आइन और ब्यूट टू आइन में अंतर कैसे करेंगे, डिफरेंसेस कैसे करेंगे, तो ये आपको दिक्कत करेगा। आप वहां पर जाइए और उसको देखिए। क्लियर है जी, उस अंतर को समझिए, स्पष्ट हो जाएगा। तो सर यहाँ पे ये संभव नहीं है, गलत है, ये नहीं होगा। इसका तात्पर्य ये है, इसका मतलब ये है कि ये अम्लीय नहीं होता है। हैं जी, हाँ जी। सर कारण है संकरण। तो यहाँ पे कार्बन की बात करें, इस पदार्थ के दोनों कार्बन sp संकरित हैं। यहाँ पे इसके लिए संकरण आपको अगर निकालना आता है तो सरल रहेगा। यहाँ पे जो संकरण दोनों कार्बन का वो sp2 रहेगा, ठीक है जी, sp2 होता है। यहाँ पे sp3 होता है। तो जिन्होंने पढ़ा है जो जानते हैं उनके लिए सिर्फ एक लाइन बोलूंगा, वो ये है कि किसी भी यौगिक के अंदर जैसे जैसे S character, S, S character या एस लक्षण बढ़ता है उतना ही ज्यादा अम्लीयता बढ़ती जाती है। क्लियर है? यहां पे एस कैरेक्टर की बात करें या एस लक्षण की बात करें तो वो 50% होगा। अब हो सकता है, हो सकता है कि ये चीजें कुछ लोगों के सर के ऊपर से उतर जाएं। भाई मत लो टेंशन, जब है chemistry junction, हम ट्रिक्स की बात करें, बेसिक में नहीं जाऊंगा, इसको यहीं रोक देता हूं, है ना, क्योंकि ये बात सिर्फ 15-20% बच्चा समझ पाता है जो जिसने पहले से केमिस्ट्री पढ़ा होता है, और हमको पता है हमारे बच्चे मासूम हैं, टेंशन ना लो जी, है जी, नंबर पक्के लो। तो उसके लिए आपको यहां पे ध्यान रखना पड़ेगा कि जिसके अंदर एसपी एसपी संकरण होता है वो बहुत ज्यादा अम्लीय होता है। तो मैं यहां पे लिखता हूं एसपी, उसके बाद लिखूंगा sp2 और उसके बाद लिखूंगा sp3। Clear हुआ? तो ये रहेगा अम्लीयता का क्रम, अम्लीयता का क्रम। तो आप ही बताइए कि कौन ज्यादा अम्लीय होगा, वो पदार्थ या वो हाइड्रोकार्बन जिसके अंदर कार्बन का संकरण sp होगा, वो बहुत जल्दी से H plus देगा। क्लियर है जी? बहुत जल्दी देता है। हाँ ले जा ले जा भैया। हम्म, तो ज्यादा अम्लीय कौन? जिसके अंदर कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बंड हो। क्लियर है? और किनारे पे हो, सीमांत होना चाहिए। अब अगर बात करें सर यहाँ पे इस वाले पदार्थ की, तो यहाँ पे हाइड्रोकार्बन में इस पदार्थ में कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध है और ये sp2 संकरित है, तो sp2 संकरित H plus तो देगा, लेकिन कम सरलता से देगा। क्लियर है? क्योंकि ये कार्बन कम अम्लीय होगा sp2 संकरण के कारण। और ये तो सर तुलनात्मक अध्ययन है, ये तो देता ही नहीं है। हाँ जी, ये नहीं देगा। क्लियर हुआ? तो ये हुआ हमारा अम्लता क्रम। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने 5 पॉइंट पढ़े हैं, इस उम्मीद के साथ कि हमको क्वेश्चन मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। पहला पॉइंट कौन सा था? बंध लंबाई का, दूसरा बंध ऊर्जा का, तीसरा बंध कोण का, चौथा क्रियाशीलता का और पांचवा अम्लता को। सर इन पांचों पॉइंट को समझ लीजिए, अलग अलग तरीके से क्वेश्चन आता है, पर अगर ये आपको पहचानना आता है, ये आपको याद है, तो ये क्वेश्चन आपको नंबर देके जाएंगे एक मिनट से भी कम समय के अंदर। पक्का वादा है आपसे, लेकिन डिपेंड करता है कि आप कितनी मेहनत करते हैं। क्लियर हुआ होगा आपको।